Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आज है आपका 25 नवंबर और 25 नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट में यूपीएसआई के एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जेन्युइन क्वेश्चंस, वो क्वेश्चंस मैं लेकर के आया हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहली बात, कल मेरे यहाँ प्रोग्राम था, मैंने आपको बताया था, तो मैं कल यानी कि 24 नवंबर की फर्स्ट, सेकंड और थर्ड किसी भी शिफ्ट की वीडियो प्रोवाइड नहीं करवा पाया, उसके लिए माफ़ी चाहता हूं। अगर आप चाहते हैं कि जेन्युइन क्वेश्चंस की वीडियो बना करके मैं आज अपलोड कर दूं तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको अपलोड करके बता दूंगा। लेकिन अगर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बोलोगे तो मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि कई सारे चैनलों ने अपलोड कर दी होंगी। लेकिन फिर भी आप क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहते हैं जो कि 24 नवंबर की तीनों शिफ्ट में पूछे गए, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ज़रूर से मैं अपलोड कर दूंगा। ठीक है, मुझे कोई भी आपत्ति नहीं है। उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष कौन सा है, ये आज की शिफ्ट में पूछा गया, जो कि अशोक का वृक्ष है, आज सभी लोग जानते हैं। सीआरपीसी की धारा चार सौ संतानवे का संबंध किससे है? तो शादीशुदा पुरुष अगर किसी दूसरी महिला से शादी कर, शादी करता है तो ऐसा करना अपराध होगा। हालांकि जो दूसरी महिला से शादी करेगा वो शादी जो है वो मान्य होगी, अमान्य नहीं होगी। ठीक है, तो ये बोला गया है। नीति निर्देशक तत्वों के लिए अनुच्छेद आपसे पूछा है, जो कि 36 से लेके इक्यावन तक जिनका वर्णन किया गया है, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। हैंसवेन रोग का दूसरा नाम आपसे पूछा था, जो कि कुष्ठ रोग या लेप्रोसी होता है, तो एक बार आप इसको चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मेरी साइंस थोड़ी सी कमजोर है, है ना, तो इसको एक बार आप जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा। इससे पहले वाली यानी कि 23 नवंबर की लास्ट यानी कि ऑल शिफ्ट वाली जो वीडियो मैंने आप लोग अपलोड की थी, उसमें मैंने तीसरा विश्व हिंदी सम्मेलन मॉरिशस लिख दिया। हालांकि मैंने कमेंट कर दिया था और बता दिया था कि बच्चे मेरे से गलती हो गई, तीसरा विश्व हिंदी सम्मेलन आपका नई दिल्ली भारत में हुआ था, तो वो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, उसको एक बार करेक्ट कर लीजिएगा। और मैं आपसे बार बार कह चुका हूं कि इन सारी वीडियोस को बनाने में और आपके सामने ये सही बिल्कुल ऑथेंटिक क्वेश्चंस पेश करने में समय भी लगता है और हर जगह से मुझे सत्यापित यानी कि कंफर्म भी करना होते हैं। तो आप लोगों से बोलूँगा कि आप वीडियो को कम से कम 1200 लाइक तक जरूर पहुंचाइए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिल सके। लाइक से मुझे कोई पैसा नहीं मिलता और ना ही आपका कोई पैसा जाता है, बस मिलता जो है वो है मुझे मोटिवेशन कि मैं अपने काम को इसी तरीके से क्या कर सकूं, प्रोत्साहित कर सकूं। ठीक है, मनसबदारी प्रथा से एक क्वेश्चन था, एक्चुअल में क्वेश्चन क्या था ये बच्चा नहीं पता पाया। सभी ने अवज्ञा आंदोलन से क्वेश्चन था, लेकिन एक्चुअल में क्या था ये नहीं बता पाया। लेकिन टॉपिक मैंने आपको बता दिए, तो आप लोग जरूर से देख करके जाना। विश्व हिंदी दिवस पूछा था, जो कि 10 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, एक और दिवस पूछा था तो बच्चा याद करके नहीं बता पाया। विश्व हिंदी दिवस आपका आज की इस शिफ्ट में पूछा गया, फर्स्ट शिफ्ट में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अनअकैडमी आप लोगों के लिए लगातार कोर्स चलाती रहती है। आप सभी लोग जानते हैं लेखपाल की वैकेंसी बहुत जल्दी आने वाली है, तो अनअकैडमी पर आपको लेखपाल का भी बैच देखने को मिल जाएगा। यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी आने वाली है तो अनअकैडमी पर आपको यूपी पुलिस कांस्टेबल का भी बैच उनतीस नवंबर से जो स्टार्ट हो रहा है वो देखने को मिल जाएगा। पीईटी की तो हर छह महीने में होना है, 2022 में होना है, इसका भी कोर्स देखने को मिल जाएगा। या उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी आगामी एग्जाम है सभी के कोर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अब इसके लिए आपको केवल और केवल एक बार सब्सक्रिप्शन परचेज करना है, हर कोर्स के लिए अलग से पैसे नहीं देने आपको, जो कि अदर प्लेटफॉर्म आपसे लेते हैं। तो आपने यूपीपीएससी, यूपी ट्रिपल एससी कैटेगरी के अंदर सब्सक्रिप्शन परचेज कर लिया, उस कैटेगरी में जितने भी कोर्स चलाए जा रहे होंगे आप सभी को एक्सेस कर पाओगे, जो कि अनअकैडमी की सबसे खास बात है। देख लीजिए ये आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल का Bir complete batch for UP police constable उनतीस नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। लेखपाल का भी बैच देख सकते हैं, पीईटी का भी बैच देख सकते हैं, आगामी जितनी भी वैकेंसियां हैं सभी का बैच, बैच में आप एनरोल कर पाओगे। सब्सक्रिप्शन आपको एक बार परचेज करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जरूर से आप परचेज कीजिएगा। परचेज करने के दौरान Refrral Code का ऑप्शन आएगा, तो अपने चैनल का नाम विदाउट स्पेस, हम बता दे रहे हैं आपको, विदाउट स्पेस आपको अप्लाई करना है। क्या? Indian Study. क्या sir? I N D I A N Indian S T U D Y Indian study, ये आपको अप्लाई करना है। जैसे ही आप अप्लाई करोगे इंस्टेंट आपको दस परसेंट का डिस्काउंट भी प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक क्वेश्चन पूछा गया था आपका आसक्त का विलोम जो कि अनासक्त होता है। ये क्वेश्चन आज की वीडियो में या आज की क्लास एग्जाम में पूछा गया। धर्माधर्म में समास आपसे पूछा था, इसका समास विग्रह करोगे तो धर्म और अधर्म होगा। क्या होगा? धर्म और अधर्म, अधर्म। ठीक है, तो दोनों समास होगा और लग जाता है, तो दोनों समास का उदाहरण। यमक अलंकार से प्रश्न था। यमक अलंकार से क्वेश्चन क्या था? जहां एक शब्द की आवृत्ति एक से बा-, अधिक बार होती है और वहां अर्थ अलग-अलग होते हैं तो वहां कौन सा अलंकार होता है? तो वहां यमक अलंकार होता है। इस तरीके से क्वेश्चंस पूछा था। ओष्ठ से कौन सा वर्ण बोला जाता है? तो देखो पूरा पावर्ग बोला जाता है। अब पावर्ग का कौन सा व्यंजन ऑप्शंस में था, ये ऑप्शंस के ऊपर डिपेंड करता है। विश्व हिंदी सम्मेलन दूसरा वाला पूछ लिया गया जो कि मॉरिशस में है। वो ला-, वो वाली जो मैंने विश्व हिंदी सम्मेलन की वीडियो आपको प्रोवाइड की है, कई बच्चों ने याद भी कर ली। एक बार देख लोगे वीडियो याद, आपको विश्व हिंदी सम्मेलन सारे याद हो जाएंगे, क्योंकि मैंने ट्रिक वाइज याद करवाया, ठीक है, इस वजह से। ठीक है, अनुच्छेद अड़तालीस ए से क्वेश्चन था जो कि पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। सीट बेल्ट ना पहनने लगाने पर कितने का जुर्माना दिया जाता है? एक हज़ार रुपये का। ये क्वेश्चन आज की शिफ्ट में देखने को मिला। प्रथम सरस्वती सम्मान किसे मिला? तो हरिवंश राय बच्चन को। ये क्वेश्चन देखने को मिला 1991 में। एक शब्द का प्रयोग बार बार के बार बार होता है और अर्थ अलग अलग होता है, तो यमक अलंकार जो मैंने आपको बताया। पुलिस अधिकारी एक बार में कितने लोगों को गिरफ्तार कर सकता है? तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। ये भी क्वेश्चंस पूछा गया था।
भारत राज्यों का संघ है, कौन से आर्टिकल के तहत? अनुच्छेद एक ले लो, चाहे अनुसूची एक ले लो, चाहे भाग एक ले लो, सभी में यही वर्णित है कि भारत जो है वो राज्यों का संघ है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आयोग से क्वेश्चन था या संशोधन से क्वेश्चन था तो एक बार देख लेना। हालांकि संशोधन तो नहीं बोला, तो अनुच्छेद अगर पूछे तो अनुच्छेद 338 और 338 ए, ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। पंच परमेश्वर के लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला। आत्मनिरपेक्ष किसकी रचना है, या कुछ आत्म करके बोला था बच्चे ने कि आत्मनिरपेक्ष किसकी रचना है, या इस तरीके से क्वेश्चन पूछा था, तो इसको चेकआउट करना पड़ेगा, रात तक बता दूंगा, ठीक है। श्री कृष्ण जी का जन्म स्थान आपसे पूछा था जो कि मथुरा वृंदावन में, ठीक है, तो ये क्वेश्चंस देखने को मिला था। तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो है आज की इस शिफ्ट में देखने को मिले थे। लगभग ज़्यादातर क्वेश्चंस मैंने बता दिए क्योंकि अच्छे खासे क्वेश्चंस बच्चों ने सेंड कर दिए थे मुझे, तो ये सारे क्वेश्चंस जेन्युइन क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और बाकी मैं आपसे यही बोलूँगा कि एनालिस्ट जो भी देखो आप, जिस भी चैनल पे देखो, 10 से 12 मिनट का देखो, उसके बाद आप अपनी तैयारी में लग जाओ, ठीक है। पेपर का लेवल आपका वही है जो हमेशा से चलता हुआ आ रहा है, बस आपको डरना नहीं है और इत्मीनान से बिल्कुल रिलैक्स होकर के अपना एग्ज़ाम जो है वो देना है, ठीक है। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। और हाँ, जो मैंने आपसे बोला है उसका ध्यान रखिएगा कि आप लोग मुझे ज़रूर से बता दीजिएगा कि आपको 24 नवंबर की ऑल शिफ्ट की वीडियो चाहिए या नहीं। अगर चाहिए तो मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको अपलोड कर दूंगा आज ही, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में, जो कि रात में होगा, जिसमें ऑल शिफ्ट के क्वेश्चंस प्रोवाइड करवा दूंगा 25 नवंबर के। जय हिंद, जय भारत।